हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन सप्ताह इक्कीस कक्षा पाँच की वर्कशीट। पाठ है सोलह, कौन करेगा ये काम। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरिए। गांधी जी के आश्रम में हर किसी को कुछ ना कुछ कार्य करना होता था। अगला है बच्चों, सभी तरह के कार्य अच्छा और सम्मानजनक होता है। ठीक है, अगला है, गांधी जी कहा करते थे, गांधी जी कहा करते थे कि प्रत्येक व्यक्ति को हर तरह का काम करना चाहिए। भारत को आज़ादी मिलने के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में संविधान बनकर तैयार हुआ। ठीक है बच्चों, अगला है सही मिलान कीजिए। महात्मा गांधी, साबरमती राष्ट्रपिता, वैष्णव जन तो गांधी जी का प्रिय भजन। गांधी जी का आश्रम साबरमती गुजरात में है। अगला है बच्चों प्रश्न तीन, निम्न प्रश्नों का उत्तर दीजिए। बच्चों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कौन थे? तो आप सभी इसका यहाँ उत्तर लिखेंगे। तो बच्चों हम सभी इसका उत्तर यहाँ लिखेंगे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को बाबा साहेब के नाम से जाना जाता है। वह एक भारतीय विधिवेत्ता, राजनीतिक नेता, दार्शनिक, मान मानव विज्ञानी, इतिहासकारी, वक्ता, अर्थशास्त्री, शिक्षक, संपादक, विपुल लेखक, क्रांतिकारी और भारत में बौद्ध धर्म के पुनरुत्थानवादी थे। वे भारत के पहले कानून मंत्री थे। भारत को आज़ादी मिलने के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में संविधान बनकर तैयार हुआ। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप लिखेंगे इनके बारे में। गांधी जी ने कहा कहा करते थे, हर व्यक्ति को सभी तरह के काम करने चाहिए। इस कथन से आप क्या समझते हैं? तो देखिए बच्चों, कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता, सभी को सभी काम अच्छे से और सम्मानजनक होते हैं, तो सभी को सभी कार्य करने चाहिए। तो हम अपना उत्तर लिखेंगे, हर व्यक्ति को सभी तरह के काम, सभी तरह के काम करने चाहिए। कोई काम कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता। सभी तरह के कार्य अच्छे और सम्मानजनक सम्मानजनक होते हैं, इसलिए गांधी जी के आश्रम आश्रम में हर किसी को, हर किसी को कुछ ना कुछ कार्य करना होता है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है, कुछ ऐसे लोगों के नाम लिखिए जिन्होंने हर एक हर एक के साथ समान व्यवहार करने के क्षेत्र में कठिन परिश्रम किया। तो बच्चों कौन कौन है? गांधी जी, नारायण भाई और भीमराव भीमराव अंबेडकर। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है, आपके परिवार में महिलाओं और पुरुषों द्वारा कौन-कौन से कार्य किए जाते हैं? तो बच्चों देखिए, पुरुष का क्या-क्या काम करते हैं? नौकरी करना, ठीक है, बाजार से सामान लाना आदि, ये काम पुरुष करते हैं। और महिलाएं क्या करती है? जैसे घर पे खाना बनाना, घर का काम करना, घर का काम करना आदि, ये सभी कार्य आपके घर की महिलाएं करती हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, गतिविधि। लोगों द्वारा किए जाने वाले विभिन्न कार्यों के बारे में अपने परिवार के सदस्यों और अपने दोस्तों के साथ बातचीत कीजिए। इन कार्यों की एक सूची बनाइए। तो देखिए बच्चों, जैसे हुआ डॉक्टर का काम, डॉक्टर का काम, अध्यापक का काम, अध्यापक क्या करती है? पढ़ाती है, ठीक है, स्कूल में हमें शिक्षक पढ़ाते हैं। होटल चलाने का काम, होटल चलाने का काम, ठीक है, सामान ढोने का काम, सामान ढोने का काम, ठेला चलाने का काम, ठेला चलाने का काम, चित्रकारी करने का काम, चित्रकारी करने का काम, कंप्यूटर पर काम करने का काम, कंप्यूटर पर काम करने का काम, बिजली उपकरण का काम, सब्जी या फल बेचने का काम और सड़क पर झाड़ू लगाने का काम। ठीक है बच्चों, ये सभी काम हैं जो अलग-अलग लोगों द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, ऐसे पांच कार्यों की सूची बनाइए जिन्हें आप करना पसंद करेंगे और जिन्हें आप करना नहीं पसंद करेंगे। तो बच्चों ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं जो आप करना पसंद करेंगे? तो जैसे डॉक्टर का काम आप करना पसंद करेंगे, ठीक है, अध्यापक का काम, यहाँ लिखेंगे अध्यापक का काम, कंप्यूटर का काम, कंप्यूटर का काम, होटल चलाने का काम, होटल चलाने का काम और चित्रकारी करने का काम। ये ऐसे काम हैं जो आप करना पसंद करेंगे और जिन्हें आप करना नहीं पसंद करेंगे वो कौन सा है? कोई काम छोटा बड़ा, छोटा बड़ा नहीं होता। सभी तरह के काम या कार्य, कार्य अच्छे और सम्मानजनक होते हैं, इसलिए हमें हर तरह के कार्य करने चाहिए। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना होगा। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाल बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे बच्चों आप सभी कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे YouTube channel Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी तरह बच्चों आप सभी मेरे साथ मेरे चैनल पे बने रहिए, वीडियोस को देखते रहिए और वीडियो की सहायता से अपनी WORKSHEET को हल करते रहिए।
आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।